हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टो चिकीस पाइलोजी अनदर वीडियो टूटोरियल इन दिस वीडियो टूटोरियल आई एम गोईंग टो डिसकास अबाउट बैस्ट टोप बायो मेडिकल इंजिनिरिंग कॉलिजिज इन इंडिया आज हम लोग बात करेंगे इंडिया के इंक्तुट्ट अधर हमारे बैस्टथ टोप बायो मेडिकल इंजिनिरिंग कॉलिजिज के बारे में और हम लोग देखेंगे कि इंडिया के अंदर हमारे ऐसे कौन से institutions हैं, ऐसी कौन से universities हैं, ऐसे कौन से हमारे colleges हैं, जहाँ से हम लोग अपना कोई bachelor course, हम लोग अपना कोई master course, biomedical engineering stream में कर सकते हैं, बहुत सारे students की, बहुत सारे followers की, बहुत सारे subscribers की ये request आ रही थी, कि सर हमें इंडिया के जो top most reputated institutions हैं, biomedical engineering से related, उनके बारे में कुछ बताइए, तो ये वीडियो जो है, उनी सभी students के लिए एक major और crucial role play करेगी, इस वीडियो को आप लोग starting से लेके add तक देखें, इस वीडियो को आप लोग बिल्कुल भी skip मत करें, तो friends हम लोग start करते हैं, इ biomedical engineering course कर सकते हैं, आप लोग अपना mtech in biomedical engineering course कर सकते हैं, और अगर आप लोग further और higher education पे जाना चाहते हैं, तो इन सभी institution से आप लोग अपना PhD course भी कर सकते हैं, in biomedical engineering stream या in biomedical engineering domain, तो फ्रेंट्स हम लोग स्टार्ट करते हैं तो अगर आप लोग किसी भी IIT से अपना बी टेक कोर्स करते हैं सोरी बायो मेडिकल इंजिनिंग में तो इसके लिए आप लोगों के पास में फिजिक्स, केमेस्ट्री और मैथ होना जुरूरी है आपके 12 क्लास में और उसके साथ स किसी भी Indian Institute of Technology से तो आप लोगों का GATE exam क्वालिफाई होना जुरूरी है GATE exam को क्वालिफाई करने के बाद ही आप लोग किसी IIT से किसी NIT से अपना MTAC in Biomedical Engineering कोर्स कर सकते हैं और अगर आप लोगों का IIT जो मैंने बताया JEE जो exam है अगर आप लोगों का मेंस exam क्वालिफाई ह है तो आप लोग किसी भी IIT से बीटाइक कोर्स कर सकते हैं और अगर आप लोगों का advance और जो मेंस exam है अगर बहुत आप लोगों का clear है तो आप लोग किसी भी IIT से बीटाइक कोर्स अपना कर सकते हैं तो friends यह कुछ एक basic information थी या basic knowledge थी जो मैंने आप लोगों के साथ में शे आते हैं पायो मेडिकल इंदिनेग स्ट्रीम में तो इसके लिए आप लोगों के पास में कोई भी एक आप लोगों के पास में कोई भी एक national level की सोरी fellowship होना बहुत जरूरी है लाइक जैसे CSIR net life sciences exam आप लोगों का qualify होना चाहिए आप लोगों का ICMR exam qualify होना चाहिए आप लोगो जोइन कर सकते हैं बायो मेडिकल इंजिनिंग डोमें में तो फ्रेंट से हम लोग स्टाट करते हैं अपने को लिए में हमारे उप लोगों के साथ में डिसकुस किये उन सभी courses को करने के लिए IIT मदरास आप लोगों को world class facilities available कराता है तो IIT मदरास बहुत अच्छा एक institution है जहां से आप लोग अपना bachelor course आप लोग अपना doctoral course लाइक जैसे मैंने बता है PhD course आप लोग कर सकते हैं next हम लोग बात करते हैं IIT Bombay IIT Bombay के बाद IIT Delhi IIT Delhi के बाद हम लोग बात करते हैं SRM Institute of Science and Technology चैनने यह एक private institution है इंडिया का next Indian Institute of Engineering Science and Technology शिप्पूर next RV College of Engineering बैंगलोर next हमारा यहाँ पे मनिपाल Institute of Technology मनिपाल next हमारा यहाँ पे NIT राओर किला NIT राओर किला जो है National Institute of Technology राओर किला यहाँ से आप लोग अपना bachelor course आप लोग अपना master course biomedical engineering stream में कर सकते हैं और आप लोग यहाँ से अपना PhD course भी कर सकते हैं biomedical engineering stream में next हम लोग बात करते हैं चादवपूर University कॉलकता यहाँ से भी आप लोग अपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो कोर्सिस हैं वो आप लोग कर सकते हैं biomedical engineering domain में next हम लोग बात करते हैं आप लोग के मन में कोई डाउट है मोतिलाल नहरू नेहरू नेशनल इंस्टीट ऑफ टेकनोलोजी अलावाद यह भी एक NIT है और इंडिया की टोमोस्ट एनाइट में इसका नाम है तो यहां से भी आप लोग अपने बहुत सारे कोर्सिस कर सकते हैं biomedical engineering domain में लाइक जैसे मनने बताई BTA course, MTAC course या अपना PhD course आई हो फ्रेंट्स यह वीडियो आप लोगों के लिए एक major और crucial role प्ले करेगी इस वीडियो से related अगर आप लोगों का कोई question है आप लोगों के कोई query है या आप लोगों के मन में कोई doubt है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में type कर सकते हैं और आप लोग मेरे साथ में connect हो सकते हैं Chikis biology के facebook page के साथ Chikis biology के instagram account के साथ जिसकी link मैं हमेशा ही आप लोगों को अपनी सभी videos के description box में provide कराता हूं और आप लोग महाँ पे भी अपने questions अपनी queries अपने doubts मेरे साथ में clear कर सकते हैं और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो first of all आप लोग चैनल को subscribe जरूर कर लें चुकि next video जो हम लोग Chikis biology चैनल पे upload करेंगे उस video का notification आप लोगों के पास में तभी जाएगा अगर आप लोगों ने चैनल को महाँ पे subscribe कर लिया है तो friends चैनल को subscribe जरूर करें और videos को अपने सभी friends, अपने सभी clicks, अपने सभी batchmates को जरूर share करें वीडियोज को जादा से जादा शेर करें, जादा से जादा लाइक करें So thank you friends, thank you for watching